हम दुनिया में गेहूँ उत्पादन के मामले में दूसरे नंबर पर आते हैं चाइना के बाद। लेकिन भैया इसके विपरीत अगर बात की जाए पर एकड़ उत्पादन के मामले में तो हम टॉप फाइव देशों के अंदर भी नहीं आते हैं, जहाँ पर कुछ अग्रणी देशों के अंदर एक एकड़ जमीन में सौ मण गेहूँ से ऊपर उत्पादन हो जाता है, वहीं पर हमारे देश में एक औसत उत्पादन है वो पचास मण भी नहीं है। इसके पीछे आखिर कारण क्या है? मेरे जहां तक भी एनालिसिस है, रिसर्च है, तो उसके अंदर किसान क्या करता है, जब हम गेहूं की बुआई करते हैं, बुआई से जब हम पहली सिंचाई करते हैं, मतलब 40, 50 या 55 दिन तक हम गेहूं के ऊपर अपना फोकस बनाए रखते हैं। हमारा टारगेट होता है गेहूं के एक पौधे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा टेलरिंग होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर कल्ले होने चाहिए। जैसे ही हमारी गेहूं की फसल में दूसरी सिंचाई हो जाती है, 50-60 दिन से पार गेहूँ हो जाता है, उसके बाद हमारा गेहूं की फसल से फोकस हट जाता है। केवल और केवल हम फिर ध्यान देते हैं कि हमें तो केवल भैया सिंचाई करनी है आगे चलकर। लेकिन इसके विपरीत जिन देशों के अंदर बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, वो किसान जहां पर शुरुआती चरण में भी अपनी फसल के ऊपर फोकस लगा के रखते हैं, वहीं पर वो अपनी फसल के अंदर जब बूटिंग स्टेज में फसल पहुंचती है उससे लेके और गेहूं की बाली के अंदर जब दाने भर रहे होते हैं या दाने पक रहे होते हैं, उस टाइम तक लगातार निगरानी रखते हैं, अपनी फसल के ऊपर फोकस लगाए रखते हैं, तभी उनका उत्पादन है वो सौ मण एकड़ तक निकल पाता है। तो भाइयों आज इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे, जब हमारे गेहूं की फसल के अंदर बालियां निकल रही होती है या फिर बालियां निकल चुकी होती है, तो उन बालियों का साइज किस तरह से बढ़ाया जाए, बालियों के अंदर जो दाना बनेगा उस दाने का वजन कैसे बढ़ाया जाए, उसको चमकीला कैसे किया जाए, और ओवरऑल अपना जो उत्पादन है ना गेहूं का वो हम ज़्यादा से ज़्यादा किस तरह से ले सके आखिरी चरण के अंदर, हमें वो कौन से कृषि कार्य करने चाहिए जिससे कि हमारे गेहूं का उत्पादन है वो ज़्यादा से ज़्यादा निकल सके। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल और आप देख रहे हैं देश का सबसे विश्वसनीय फार्मिंग यूट्यूब चैनल Desh ki Jaan Hamare kisan. अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए। इस वर्ष हमने जितनी भी गेहूं फसल के ऊपर वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की, जितनी भी आप लोगों से मैंने जो भी कोई जानकारियाँ दी है, उम्मीद करता हूं उनकी बदौलत आपकी फसल एकदम शानदार होगी। अभी जब हमारी फसल बूटिंग स्टेज के अंदर है या फिर बहुत सी जगह पर बालियां बाहर आ चुकी है, उनके अंदर दाना भराई हो रही है, तो इस टाइम पर आज की जो वीडियो है ना भैया आपके लिए मील का पत्थर साबित होगी। मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे और इस वीडियो में बताई गई एक एक जानकारी को आप अपनी फसल के अंदर अप्लाई करेंगे। तो भैया सबसे पहले तो अपन बात करते हैं कि इस टाइम पर जब हमारी फसल बूटिंग स्टेज में है तो इस टाइम पर सबसे ज़्यादा किन पोषक तत्वों की आवश्यकता है। तो भैया इस टाइम पर तीन पोषक तत्व, एक तो होगा फास्फोरस, दूसरा होगा पोटास और तीसरा होगा boron. इस टाइम पर सबसे अहम रोल निभाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं फास्फोरस की कि फास्फोरस जब हमारी फसल 80 दिन, 90 दिन, 100 दिन की हो जाती है, उस टाइम पर फास्फोरस का क्या काम है और फास्फोरस की पूर्ति हम इस टाइम पर किस तरह से करें। तो भैया देखिए, इस टाइम पर अगर आपकी फसल बूटिंग स्टेज में गाभावस्था में है, बालियां हैं वो अंदर है या बालियां बाहर निकल चुकी है, तो इस टाइम पर पौधे ने अपने आप को मजबूत करना होता है। पौधे का जो स्टेम्प होता है, तना होता है ना, उसको मोटा मजबूत होना होता है, ताकि आगे चलकर जो ये बाली बाहर आएगी और बाली के अंदर जब दानों का वजन होगा तो पौधा नीचे ना गिर सके। साथ ही दूसरे इसको आगे चलकर जो हवाएं चलेंगी ना, उससे भी कहीं ना कहीं लड़ना पड़ेगा। तो भैया इस टाइम पर पौधे को अपने आप को बचाने के लिए ताकतवर बनना होता है। ताकतवर बनने के लिए इसको फास्फोरस की आवश्यकता पड़ेगी। अब फास्फोरस की पूर्ति हम किस तरह से कर सकते हैं? खड़े खेत में इस टाइम पर अगर अपन ऊपर से डीएपी डालेंगे तो हो सकता है डीएपी की जो रिजल्ट है ना वो हमें कम मिले, क्योंकि डीएपी एक ऐसा पोषक तत्व है जो एक जगह पर पड़ जाता है ना तो वो पड़ा ही रहता है, उस तक पौधे की जड़ों को आना पड़ता है, डीएपी खुद चल के जड़ों तक नहीं जाता है। तो ऊपर से अगर हम डालेंगे तो भैया मेरे को लगता है कि इस टाइम पर डीएपी का कोई महत्व नहीं है। ऊपर से डाले हुए डीएपी का रिजल्ट हमें केवल 20% मिलेगा। अब हमें फास्फोरस की पूर्ति करनी है, वो कैसे करनी है? ऊपर हमें इसके अंदर npk का स्प्रे करना है। अब npk के अंदर हमें कौन सा लेना है? या तो बारह इकसठ जीरो ले लीजिए जिसके अंदर इकसठ परसेंट फॉस्फोरस है, या फिर आप npk 0 52 34 ले लीजिए जिसके अंदर बावन परसेंट फास्फोरस पाया जाता है। तो जो स्प्रे अपन करेंगे ना तो इनकी पत्तियों के ऊपर जो हमारी स्प्रे पड़ेगी तो वो पत्ती अपने फास्फोरस को या फिर जो भी हमने माइक्रो न्यूट्रिएंट डाले इस टाइम पर, कोई भी आप जो भी वाटर सोलुबल फर्टिलाइजर की स्प्रे करते हो तो ये पत्तियां हैं ना उनको बहुत जल्दी ऑब्जर्व कर लेती है। और विशेषकर अब जब सर्दियों का मौसम है, सर्दियों के अंदर अपन देख रहे होते हैं भैया ऊपर से जो भी हम खाद डालते हैं ना, जब ज़्यादा टेम्परेचर डाउन हो जाता है तो उस खाद का जो रिजल्ट है ना हमें बरसात या गर्मी की तुलना में दुगने दिनों में मिल पाता है। जैसे कि आज हमने इसके अंदर यूरिया डाला तो यूरिया का जो हमें रिजल्ट दिखाई देगा ना वो 8 से 10 दिन में दिखाई देगा। अगर यही यूरिया हम बरसात में या गर्मी के मौसम में डालते हैं तो उसका जो रिजल्ट हमें 3 से 4 दिन के अंदर दिखाई दे देता है। तो इस टाइम पर जब सर्दी का मौसम है, इसके अंदर जल्दी से जल्दी रिजल्ट लेने के लिए हमें ऊपर से वाटर सोलुबल फर्टिलाइजर होते हैं ना, जो npk होते हैं, उनका स्प्रे करना होता है। तो जैसे ही वो स्प्रे होगा फास्फोरस की पूर्ति इन पत्तियों के माध्यम से पूरी हो जाएगी और ये जो पौधा है ना, पौधे का जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है ना वो बहुत मजबूत हो जाएगा। और जितना ज़्यादा ये पौधे का स्ट्रक्चर मजबूत होगा, इसका तना मजबूत होगा ना, उतनी आगे चलकर इसके अंदर से मोटी बाली निकलेगी, लंबी बाली निकलेगी। फिर बात आती है भैया दूसरे पोषक तत्व की, पोटास की। अब पोटास के जैसे ही रेट बढ़े ना, हमारे किसानों ने पोटास को अपने खेतों के अंदर डालना बंद कर दिया या बहुत कम डालना चालू कर दिया। भैया पोटास की पूर्ति पोटास से ही होगी और पोटास इस अवस्था के अंदर आके तो अपना सबसे बड़ा रोल निभाता है, पौधे को स्ट्रेस से बचाता है, चाहे गर्मी हो बरसात हो, जो भी पर्यावरणीय तनाव आते हैं ना उनसे पोटास कहीं ना कहीं अपनी फसल को बचा लेता है। इसके अलावा जो पौधा भोजन बनाएगा, नीचे जमीन के अंदर जितने भी पड़े हो पोषक तत्व इन जड़ों को जो ग्रहण करेगी तो इस बाली तक पहुंचाने का जो काम करेगा भैया वो पोटास करेगा। साथ ही इसके अंदर से निकलने वाली जो बाली है, बालियों के अंदर जो दाने बनेंगे तो उनका दाने का साइज को मोटा करने में, इसकी जो चमक है दाने की उसको बढ़ाने में पोटास का बहुत बड़ा योगदान होता है। तो इस टाइम पर हमें भैया पोटास भी देना है। अब पोटास हम किस तरह से दें, तो भैया देखिए, अगर आपने शुरुआत में पोटास बेसल डोज में नहीं दिया तो मेरा मानना है पोटास के पूरे रिजल्ट लेने हैं अपनी फसल के अंदर, तो आप लगभग 20 से 25 किलो पोटास इस टाइम पर जब आपकी फसल बूटिंग स्टेज में हो उस टाइम पर आपको फ्लड कर देना है, नीचे से डाल देना है, या फिर आप पानी के अंदर घोल के और अपनी सिंचाई के साथ चला दीजिए, ताकि पोटास के हमें पूरे रिजल्ट मिल सके और हमारी ज़मीन के अंदर जो पोटास की कमी है उसकी पूर्ति हो सके। दूसरा, अपन इस टाइम पर भैया फोलियर स्प्रे से, जैसे कि npk 0 52 34 जो हम स्प्रे करने जा रहे हैं, तो उसमें जहाँ पे बावन परसेंट फॉस्फोरस की पूर्ति होगी, वहीं पे चौंतीस परसेंट हमें पोटास की भी पूर्ति हो जाएगी। इस अवस्था में जब हमारी फसल बूटिंग स्टेज में हो, बालियाँ अंदर हो इस गोब के अंदर, और जब बालियां बाहर अगर आपके खेतों के अंदर आ चुकी है तो उस टाइम पर आप npk 0 0 50 है ना उसका स्प्रे कर दीजिए, उससे जो पोटास की कमी है ना वो ऊपर फोलियर स्प्रे के माध्यम से पूरी हो जाएगी। अब तीसरा जो पोषक तत्व है ना भैया इस टाइम पर जो बहुत ज़रूरी है वो है boron. अब boron की आवश्यकता क्यों पड़ती है? गेहूं की बाली के अंदर आगे चलकर जब पोलिनेशन होगा ना, एक बाली से दूसरी बाली में नर और मादा का जो पोलिनेशन होगा, परागण होगा, उस टाइम पर भैया सबसे ज़्यादा अहम भूमिका अदा करेगा boron. तो भैया मेरा मानना है इस टाइम पर जो भी आप स्प्रे करने जा रहे हो, अगर आपकी बाली नहीं निकली है तो npk 0 52 34 विद boron, और आपकी बाली बाहर आ चुकी है तो npk 0 0 50 विद boron का स्प्रे कर दीजिए। अब रही मात्रा की, जो मात्रा अपन को रखनी है, npk आपको एक किलो रखना है, boron है वो जो भी आप जितना भी पानी अपने खेत के अंदर यूज करने जा रहे हो ना स्प्रे में, जैसे सौ लीटर करोगे तो सौ ग्राम, एक सौ बीस लीटर पानी यूज कर रहे हो तो एक सौ बीस ग्राम जो बीस परसेंट वाला boron आता है ना उनको मिला के अपने खेत में स्प्रे कर दीजिए। ये जो स्प्रे है ना वो आपकी फसल के अंदर मील का पत्थर साबित होगी। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।